हेलो स्टूडेंट्स, देखिए चॉइस फिलिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। आपने MCC का रजिस्ट्रेशन कर दिया है, नेक्स्ट स्टेप है चॉइस फिलिंग। चॉइस फिलिंग कैसे करते हैं, क्या तरीका रहता है, समझ लीजिए एक बार पूरा Demo के साथ। हम आपको MCC की वेबसाइट पे लेके चल रहे हैं। वेबसाइट पे जैसे ही आप जाएंगे, आपका जो लॉगिन है, जो आप रजिस्ट्रेशन करते हैं और आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया है तो आपको एक यूजर नेम और पासवर्ड मिला है, वो आपको लगाना है और लगा करके आप आ जाएंगे ऐसा कुछ, ठीक है, जहां ऊपर आपका नाम रहेगा, ठीक है, प्रेजेंट रहेगा, आपका नाम लिखा रहेगा और आप किसके लिए भर रहे हैं, यहाँ पे चॉइस फिलिंग में आ चुके हैं आप, ठीक है। चॉइस फिलिंग में इस तरह का कुछ ऑप्शन रहेगा, आपके पास में चॉइसेस होंगी, जितनी भी चॉइस है। लाइक अगर आपने केवल और केवल गवर्नमेंट कॉलेजेस AIQ भरा है तो आपका लिखा आएगा कि हमें आपको कितनी चॉइसेस मिली हैं, कितनी फिल हो गई हैं, कितनी बच रही हैं। अगर आपने एम्स भी लगाया है तो वो भी ऐड हो जाएगा, डीम्ड भी लगाई है तो उतनी चॉइस बढ़ जाएंगी आपकी, ठीक है, और सारे ऑप्शंस उस अकॉर्डिंग आने लग जाएंगे। अब आपको क्या करना है, आपके पास अलग-अलग जगह पे फिल्टर लगाने की जगह है। ऑल इंस्टीट्यूट्स में आप जा रहे हैं, आप ऑल कैटेगरी में जा रहे हैं, या प्रोग्राम में केवल MBBS चाहिए, BDS चाहिए, दोनों चाहिए, ठीक है, किस तरह के इंस्टीट्यूट्स में जा रहे हैं, ऑल टाइप ऑफ इंस्टीट्यूट्स। अगर आपने फिल AIQ किया है तो सारे AIQ ही आएंगे, लेकिन आपने अलग-अलग किए हैं तो AIQ, all, central university, AIIMS, जो भी आपने पहले रजिस्ट्रेशन के टाइम पे टिक किया है वो सब आपको ऑप्शन में मिलेगा, ठीक है। तो अब आप यहां पे आएंगे, आपने अगर एम्स टिक ही नहीं किया था तो आपको केवल और केवल ऑल इंडिया के जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उनको ही ऑप्शन मिलेगा, तो आप उसमें से ऐड करते जाएंगे, टिक लगाएंगे, ऐड करते जाएंगे। ये अल्फाबेटिकली मिलेगा, आपको कॉलेज का नाम पता होना चाहिए, कौन सा कॉलेज आपको फर्स्ट पे रखना है, कौन सा सेकंड, उसके कॉलेज का नाम आपको पता होना चाहिए। अल्फाबेटिकली कॉलेज लिखा हुआ है, साथ में सिटी भी दी हुई है उसकी कौन सी सिटी है, तो आपको पता रहेगा ये चीज। आप चेक कर सकते हैं one by one by one और ऐड कर सकते हैं। जैसे जैसे आप ऐड करेंगे यहां पर ऐड होता जाएगा। अभी अपन देखते हैं कैसे ऐड होगा। तो जैसे ही आपने यहाँ पे से कोई कॉलेज ऐड किया, उसके लिए आपने ऊपर जो कैटेगरीज चूज करना चाहते हैं कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे ऑल प्रोग्राम्स में BDS है, MBBS है या ऑल है। ऑल करोगे तो MBBS BDS दोनों के आपको ऑप्शंस यहाँ पे मिलेंगे। केवल MBBS लगाओगे तो यहाँ MBBS की चॉइसेस होंगी, आप पहले MBBS की चूज कर लो, फिर आप BDS लगाओ, BDS की चूज कर लो अगर आपको दोनों की करनी है तो। अगर आपको केवल MBBS की चॉइस ही करनी है तो MBBS दबाओ और MBBS की चॉइस फिल कर लो, चूज कर लो, ऐड कर लो यहां से, ठीक है। अब क्या होगा, आगे हमको जाना है। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, इसके अलावा आप ये देखिए ऑल इंस्टीट्यूट टाइप्स यहां से आप देख सकते हैं क्लिक करके ऑल इंस्टीट्यूट टाइप्स कौन कौन से हैं, ठीक है। यहां पे लिखा हुआ है एम्स एक्सेप्ट या ऑल इंडिया जो कॉलेजेस हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, एक्सेप्ट सेंट्रल यूनिवर्सिटी। इसमें है आपका All India Institute of Medical Science यानी एम्स, अगर आपने टिक किया था तो आएगा। बीएससी नर्सिंग अगर आपने टिक किया तो बीएससी नर्सिंग भी आएगा। सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, डीम्ड यूनिवर्सिटी है, एसिक जो कॉलेजेस होते हैं एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस स्कीम के, जवाहरलाल नेहरू इंस्टीट्यूट जो जिपमर है, वो जो आप टिक करेंगे उनके कॉलेजेस आ जाएंगे, उसको आप ऐड कर देंगे, ठीक है ना। तो एक एक करके भी आप ऐड कर सकते हैं, एक को जोड़िए, ऐड करिए, वो ऐड हो जाए, फिर आप नेक्स्ट कैटेगरी में आ जाइए, ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में आप आगे बढ़ेंगे, यहां पर ऑल इंस्टीट्यूट्स, इंस्टीट्यूट्स के नाम लिखे हुए हैं, अगर ऑल करेंगे तो सारे के सारे आ जाएंगे। पर्टिकुलर कॉलेज का नाम लिखेंगे, पर्टिकुलर कॉलेज आ जाएगा, ठीक है। सारे कॉलेजेस अल्फाबेटिकली यहां पर अरेंज्ड है। अब आपने सपोज करिए यहाँ पे लिखा, यहां पर लिखा हुआ आ रहा है टोटल अवेलेबल चॉइसेस 310 यानी 310। कब? जब आपने केवल ऑल इंडिया यानी AIQ के कॉलेजेस को ऑप्ट किया है। अगर एम्स भी करेंगे तो वो भी आ जाएगा। जो जो आप करते जाएंगे ऐड वो आपका यहां पर मिलता रहेगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे तो आपके पास में यहां पर कॉलेजेस हैं। हमने suppose all India all institute types यहाँ पे कर दिया। ऑल में अब आपके पास केवल चॉइस ऑल इंडिया की है क्योंकि आपने और कोई ऐड ही नहीं किया था, तो यहाँ पे सारे कॉलेजेस आ गए आपके। आपने यहाँ से MBBS किया हुआ है यानी केवल MBBS के सारे कॉलेजेस हैं, BDS के नहीं है। एक एक करके टिक करते जाओ। अब आप जैसे जैसे टिक करेंगे, हमने यहाँ पर कुछ कॉलेजेस टिक किए हैं, केवल ऑल इंडिया के होंगे तो 269 कॉलेजेस होंगे। एम्स भी ऐड हो जाएगा, बाकी चीजें हो जाएंगी तो 310 आ जाएगा, 310 चॉइसेस हो जाएंगी। तो आपको ऐड करना है आप कर सकते हैं, ठीक है। तो हम कर रहे हैं क्या, हमने यहाँ पर लिखा है 265 कॉलेजेस जितने भी ऑल इंडिया के हैं हमने यहाँ पर एक बार में ले लिए। अब हम एक एक करके ऐड कर रहे हैं। सपोज हमने पहला मौलाना आजाद किया तो मौलाना एम पर हमको जाना पड़ेगा, लिखा रहेगा मौलाना आजाद मेडिकल कॉलेज, हमने फर्स्ट नंबर पे दबाया। किसी को फर्स्ट पे एम्स दिल्ली रखना है वो एम्स दिल्ली रखेगा, फिर मौलाना आजाद रखेगा, जो उसको रखना है वो उस तरह से रख सकता है। यहां हम एक Demo दे रहे हैं, सपोज किसी स्टूडेंट को एम्स के कॉलेजेस नहीं चाहिए, उसे केवल और केवल गवर्नमेंट कॉलेजेस चाहिए ऑल इंडिया के, उसने सबसे पहले MAMC रखा। जैसे ही वो MAMC पे जाएगा ऐड करेगा, ऐड करते ही यहां पर उसका लिखा आ जाएगा MAMC यानी मौलाना आजाद का नाम आ जाएगा, MBBS प्रोग्राम में है, ऑल इंडिया कोटा में है, चॉइस नंबर 1 है। अगर कोई DU कोटा से सेलेक्ट कर रहा है MAMC को तो यहां पर उसका DU कोटा लिखा हुआ आएगा, वो यहां से DU कोटा के अंदर जाएगा। तो अकॉर्डिंगली जाएं। अगर आपका दिल्ली कोटा होता है और आपको लगता है कि ऑल इंडिया से हमको नहीं मिलेगा, दिल्ली से मिल जाएगा, तो पहले DU कोटा में रखिए आप कॉलेजेस को, फिर आप ऑल इंडिया में रखिए। तो ये मैं DU वालों की बात बता रहा हूं, IPU वाले हैं उस अकॉर्डिंग रखिए, जो आपकी कैटेगरी आप उस अकॉर्डिंग उसको अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब आपने ऑल इंडिया लगाया, ये फर्स्ट चॉइस हो गई आपकी, अपने आप ही आपने पहले नंबर पे लगाई थी, इसलिए आप चाहें तो इसको डाउन कर सकते हैं। डाउन करोगे तो ये नीचे आ जाएगी, ये ऊपर आ जाएगी।
इस पे जाकर के अप करोगे फोर्थ नंबर पे तो फोर्थ वाला ऊपर चला जाएगा, थ्री वाला नीचे आ जाएगा। तो ये अप और डाउन आप कर सकते हैं, यहां से रिमूव कर सकते हैं। चाहते हैं पहले एक बार बना दी लिस्ट, फिर चाहते हैं कि नहीं ये मुझे कॉलेज नहीं चाहिए, रिमूव कर दो, अपने आप सब कुछ शिफ्ट हो जाएगा ऊपर। थर्ड नंबर की अगर आपने चॉइस को रिमूव किया है तो फोर्थ नंबर थर्ड पे आ जाएगा, उसके सामने थर्ड लिखा हुआ आ जाएगा और इस तरह से ऊपर चलता जाएगा। तो आपने फर्स्ट ये किया, सेकंड सपोज आपने वर्धमान महावीर किया, ऐड करते ही यहाँ पे अपने आप आ जाएगा, यहाँ अपने आप टू लिखा हुआ आ जाएगा। ये आपको नहीं लिखना है, आपको केवल यहां से कॉलेज ढूंढना है, ऐड करना है, अपने आप यहाँ पे ऐड होता जाएगा। फिर आपने university college of medical science को यूसीएमएस बोलते हैं, उसको ऐड किया। अटल बिहारी वाजपेयी इंस्टीट्यूट जिसको आरएमएल को बोलते हैं, नाम पता होना चाहिए, जिसको आप आरएमएल कहते हो, राम मनोहर लोहिया दिल्ली का, वो आजकल अटल बिहारी वाजपेयी इंस्टीट्यूट के नाम से जाना जाता है बच्चों। तो ऐसे भी ध्यान रखना है अपने को, ठीक है। जैसे ही क्लिक करेंगे या पूरा नाम पढ़ लो कॉलेज का, आपको पता चल जाएगा। फिर ऐड कर दो। अब सपोज करिए मैं अभी बैठा हूं और मैंने ये केवल 10 कॉलेजेस भरे, मैंने कहा चलो बाकियों का मैं बाद में पता करूंगा या बॉन्ड वगैरह देखूंगा पहले। ऑलरेडी MCC की वेबसाइट पे बॉन्ड स्टेटस चेक करने का भी है, आप कर सकते हैं हर इंस्टीट्यूट के सामने जाकर के, जो आपकी लिस्ट दी हुई है MCC की साइट पे, इंस्टीट्यूट वर्ड लिखा हुआ है वहां पर कि पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट MCC की वेबसाइट पे, उस पे जाना, उस पे जाकर के आप जिस कॉलेज को देखेंगे उसके सामने उसका बॉन्ड स्टेटस होगा। अगर क्रॉस लिखा हुआ है या लिखा है नो बॉन्ड तो वहां पे कोई बॉन्ड नहीं होता है। बॉन्ड स्टेटस है तो उस स्टेटस को पढ़ के आप देख सकते हो उसमें कौन सा बॉन्ड है। सपोज करिए मैंने सोचा 10 कॉलेजेस में पहले भर लेता हूं, फिर मैं बॉन्ड देखूंगा। 10 कॉलेजेस भरूंगा, ऊपर जाऊंगा, सेव एंड कंटिन्यू पे चला जाऊंगा, सेव एंड कंटिन्यू। इसका मतलब ये नहीं है कि ये बस अपन इतनी ही भर सकते हैं, सेव एंड कंटिन्यू करके आप छोड़ सकते हैं, लॉग आउट कर दो, अपने कॉलेजेस और ऐड करो। आपको लगा कि मुझे ये 20 कॉलेजेस और ऐड करने, वापस आओ, वापस आकर फिर से लॉग इन करो, यहीं से आपको मिलेगा। लॉग इन करोगे यहीं पर ही होगा सब कुछ। अब आपको क्या करना है, पांचवी अपनी चॉइस फिल कर लेनी है, सिक्स कर लेनी है, सेवन, जो भी आपको करनी है। आप मैक्सिमम कितनी भी चॉइसेस फिल कर सकते हैं जो आपके अंडर में, यानी आपने ऑल इंडिया सेलेक्ट किया है तो आपके पास में टोटल 269 चॉइसेस होती है। यहां पर कम होता जाता है जैसे जैसे यहां ऐड होगा, अभी 265 लिखा हुआ है क्योंकि अपन ने 4 यहां पे ऐड कर लिए। अगर एम्स भी ऐड करोगे तो और ज्यादा हो जाएंगी चॉइसेस, डीम्ड करोगे और भी ज्यादा हो जाएगी, तो उस अकॉर्डिंग आपकी चॉइसेस बढ़ती जाती है। BDS भी आप दबा दोगे तो BDS की वजह से और ज्यादा हो जाएंगी चॉइसेस। इस अकॉर्डिंग चॉइसेस जो है आपकी चेंज होती जाएंगी, बढ़ती कम होती जाएंगी जितनी भी आपने ऑप्शंस लिए हैं। अब वो ऑप्शन आपने लिए हैं ड्यूरिंग the registration, like किसी ने एम्स रजिस्ट्रेशन के टाइम पे भरा नहीं भरा और कुछ को फिल नहीं किया तो उसको नहीं मिलेगा ये ऑप्शन। अब ये हो गया, आपने फिर नेक्स्ट सोचा कि मैंने 20 और भर दिए, अब मैं और बाकी के कल देखूंगा, क्योंकि 24 तारीख तक आपके पास टाइम है। आप जितनी बार जाएं सेव एंड कंटिन्यू करके छोड़ दें और वापस चेक कर लें। लास्ट डे आपके पास में यहां पर चॉइस लॉकिंग का ऑप्शन भी होगा, ठीक है। अभी जैसे लिखा हुआ है save and continue, save and go to home, ये ऑप्शंस है। बाद में आपके पास में आएगा एक और ऑप्शन, सेव एंड लॉक, लॉकिंग का भी आ जाएगा, locking, locking of choices last day मिलेगा। लॉक कर दिया उसके बाद कोई चेंज नहीं कर सकते, ना डाउन कर सकते हो, अप कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, ऐड कर सकते हो, कुछ नहीं कर सकते। जब तक आप 24 तारीख नहीं आती है, लॉकिंग पे नहीं जा रहे हैं, तब तक आप सेव एंड कंटिन्यू कर सकते हैं, इनमें कोई भी चेंजेस कर सकते हैं, ऊपर नीचे हटाना जोड़ना कुछ भी कर सकते हैं। तो कितनी बार भी आप इसको चेंज कर लो 24 तारीख तक, 24 के बाद आपको लॉकिंग पे जाना पड़ता है, लॉक करना पड़ता है, या फिर ऑटोमेटिकली वो लॉक हो जाएगा अगर आपने लास्ट तक लॉक नहीं किया तो जो लास्ट रहेगी वही लॉक हो जाएगी। ये प्रोसेस आप समझ लीजिए, ये पूरा आपका चॉइस फिलिंग का एक Demo है, किस किस तरह से क्या होता है। लास्ट में आपको ये लिखा हुआ आता है, जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू करेंगे आपको लिखा आएगा टोटल सेव्ड चॉइसेस 4 हैं, सेविंग टाइम आपका इतनी बजे आपने सेव किया है, आपको ओके कर देना है, हो गया आपका काम, ठीक है ना। ये जरूर ध्यान रखें कि जब तक आप ऐसा दबा रहे हैं तो ये मत सोचिए कि हम इसको अब चेंज नहीं कर सकते, हमने भर दी है। लॉकिंग के बाद चेंज नहीं कर सकते, उससे पहले 24 तारीख तक कितनी बार भी चेंज करिए, ऐड करिए, डिलीट करिए, ऊपर नीचे करिए, कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रॉपर पूरा चॉइस फिलिंग कैसे करनी है, इसका पूरा Demo. आप प्रॉपरली इसको फिल करिए। कई बच्चों का मुझे पता है ये क्वेश्चन आएगा कि सर हमने एम्स उस समय भूल गए थे, नहीं टिक कर पाए, अब हमारे को एम्स का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो ये आपकी गलती है भाई। या तो वेट करिए कि कोई नोटिफिकेशन आए MCC का कुछ करे, हमारे पास इसका कोई सोल्यूशन नहीं है क्योंकि आपने एम्स टिक नहीं किया, जबकि हमने फॉर्म भर, भराने का भी एक Demo बनाया था, बताया था कि आपको टिक करना है अगर उसको तो आपको जाना पड़ेगा। अब आपने टिक ही नहीं किया तो आपकी गलती है, ठीक है, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। अब, अब आपको वेट करना है इधर नोटिफिकेशन का, या आगे जाके कभी कोई चेंजेस आए या न्यू रजिस्ट्रेशन जब आप करेंगे Second Round में तो वो चॉइसेस फिर से वापस आ सकती है अगर न्यू रजिस्ट्रेशन होता है आपका तो, ठीक है। ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है, चॉइस फिल प्रॉपरली करनी है, कोई गलती नहीं, ओके। और सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को पहले कर दो, वरना फिर मिस करोगे कई चीजें। All the best.